हेलो स्टूडेंट्स, गुड न्यूज़ निकल कर आ रही है। वो सारे स्टूडेंट जो university के हैं या डिग्री कॉलेजेस के हैं या करस्पॉन्डेंस हैं, आइडल हो सकता है, यशवंतराव चौहान हो सकता है, MAHARASHTRA के किसी भी university के आप स्टूडेंट हैं और अगर आपको ATKT था या बैकलॉग था, दोनों सेम ही होता है, ATKT एंड बैकलॉग किसी भी सब्जेक्ट में था, तो जैसे कि आप जानते हो पिछले सीरीज में मैंने आपको बताया जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगा मैं आपको जरूर पहुंचाऊंगा। तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है। आज हमारे MAHARASHTRA राज्य के जो उच्च व तंत्र शिक्षा मंत्री uday samant जी हैं, उनकी मीटिंग हुई और ATKT पर फैसला लिया गया है। क्या फैसला लिया गया है एकदम ध्यान से सुनिए। डिसीजन ये लिया गया है कि जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है, जो इस साल क्लियर करने वाले थे सब कुछ, जिनको डिग्री मिलनी थी, उनका कोई ATKT है यानी कि बैकलॉग है, पीछे के सालों में किसी सेमेस्टर में केटी है, तो उसको कैसे क्लियर किया जाएगा। मान लो कि कोई फाइनल ईयर स्टूडेंट है, उसे फोर्थ या फिफ्थ सेमेस्टर में केटी था या थर्ड सेमेस्टर में, किसी भी ईयर में, तो अगर समझो उसका फोर्थ सेमेस्टर में केटी था, तो फोर्थ सेमेस्टर में जिस सब्जेक्ट में केटी है उस सब्जेक्ट को छोड़ के बाकी जितने भी सब्जेक्ट है उन सब्जेक्ट का एवरेज मार्क्स निकाला जाएगा और उस मार्क्स को 50% मार्क्स कंसिडर किया जाएगा इसको ATKT सब्जेक्ट वाले के लिए। और जिस सब्जेक्ट में फेल है या ATKT है उस सब्जेक्ट के लिए इंटरनल इवोल्यूशन दिया जाएगा, यानी आपको कुछ प्रोजेक्ट दे सकते हैं, असाइनमेंट दे सकते हैं 50% मार्क्स के लिए। मान लो 100 मार्क की एग्जाम है, तो आप समझो 6 सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट में फेल थे, ATKT था आपको, तो बाकी के 5 सब्जेक्ट का एवरेज निकाल के 50 मार्क में से आपको मार्क्स दिया जाएगा। आपके बाकी के 5 सब्जेक्ट में जो भी मार्क्स थे उसका एवरेज करके 50 मार्क्स में से मिलेगा। और जिस सब्जेक्ट में आपको केटी था उस सब्जेक्ट के लिए आपको असाइनमेंट या इंटरनल कोई प्रोजेक्ट दे सकते हैं, यानी इंटरनल एवोल्यूशन करेंगे तो 50 मार्क्स में से आपको मार्क्स मिलेगा। इस तरह से टोटल 100 मार्क में से आपको इस ATKT वाले सब्जेक्ट में मार्क्स दिया जाएगा। ऐसा डिसीजन आया है uday samant जी की तरफ से। जो मीटिंग हुई थी उसमें ATKT वाले स्टूडेंट जो फाइनल ईयर में है और फाइनल ईयर में रहते हुए जो पास आउट करने वाले थे, ग्रेजुएट करने वाले थे, होने वाले थे, लेकिन पिछली किसी एक सेमेस्टर की उनकी केटी बाकी थी, उनका क्या होगा जिनको इंटरनल मार्क्स नहीं होते, जिन्हें सिर्फ फुल 100% थियरी के मार्क्स होते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को अगर ATKT है तो जिस सब्जेक्ट में उसको केटी थी उसको छोड़ के बाकी सब्जेक्ट में उसने जो मार्क्स उस सेमेस्टर में लाए थे, मान लो वो फाइनल ईयर स्टूडेंट है अभी, बट उसको थर्ड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर में केटी है, अगर थर्ड सेमेस्टर में केटी तो थर्ड सेमेस्टर में उस केटी वाले सब्जेक्ट को छोड़ के बाकी सब्जेक्ट जितने भी थे उसमें उसने जो मार्क्स लिया था उसका एवरेज निकाल के 100% उसी में से मार्क्स दिया जाएगा, क्योंकि उसको इंटरनल नहीं है। तो ऐसा डिसीजन लिया गया है आज की मीटिंग में। तो ये सिर्फ फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए था। जो नॉन फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं उनकी केटी का क्या होगा, इसका अभी डिसीजन पेंडिंग है, लेकिन हो सकता है ये जो फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए डिसीजन आया ATKT को लेके, वैसा ही same to same decision non final year students के लिए भी आ सकता है। जो रिजल्ट है वो 31 अगस्त के पहले डिक्लेयर करना, ऐसा डेडलाइन दिया गया है मीटिंग के अंदर। और university और डिग्री कॉलेज के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका जो रिजल्ट जाहिर होगा वो 19 जून को जो डिसीजन लिया गया था उसके बेसिस पर ही होने वाला है। तो ये सारी न्यूज निकल कर आ रही है आज की मीटिंग से। तो जितने भी ATKT के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक राहत भरी खबर है, उन्हें ATKT की एग्जाम नहीं देनी होगी, उनके जो मार्क्स है बाकी की जो पास्ड सब्जेक्ट है उनका एवरेज निकाल के और इंटरनल जो है उस सब्जेक्ट का, स्पेशली उसी सब्जेक्ट का देकर उसके मार्क्स दिए जाएंगे। और जिसको इंटरनल नहीं होते उन्हें बाकी के फाइव सब्जेक्ट या जितने भी सब्जेक्ट्स थे उनका एवरेज मार्क्स निकाल कर पूरा का पूरा दिया जाएगा, इंटरनल उनका नहीं होता इसलिए। इसके अलावा यूजीसी की जो गाइडलाइन आई है वो सितंबर में एग्जाम लेना ऐसा कंपलसरी कहा है उन्होंने। इसके ऊपर हमारे MAHARASHTRA राज्य के युवा सेना के अध्यक्ष, हमारे उच्च व तंत्र शिक्षा मंत्री uday samant जी, इन्होंने रिप्लाई करते हुए उनको लेटर दिया है, रिक्वेस्ट किया है, सारी सिचुएशन बताते हुए। तो ये जो अलग मसला था वो अलग है, लेकिन MAHARASHTRA सरकार ने अपने स्टूडेंट के लिए final year, non final year और ATKT वाले के लिए सबके लिए जो डिसीजन ले लिया है उसका जीआर भी रिलीज कर दिया था। ATKT वालों के लिए भी जो ऑफिशियल सर्कुलर जल्दी ही रिलीज हो जाएगा। और रही बात जो मैंने अभी बताया यूजीसी की गाइडलाइंस का, तो वो फाइट स्टेट और सेंट्रल के बीच में है, तो वो डिसीजन अलग से आएगा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे स्टेट के जो मिनिस्टर्स हैं वो कन्विंस कर लेंगे यूजीसी को, यूजीसी को अपनी गाइडलाइंस चेंज करना ही पड़ेगा, या तो उन्हें एक ऐसा ऑप्शन रखना पड़ेगा ज़्यादा से ज़्यादा कोविड नाइन्टीन प्रभावित राज्यों के लिए कि जो राज्य के मिनिस्टर्स है या education से रिलेटेड सारे अधिकारी है वो अपना डिसीजन खुद लें। तो वो जो भी डिसीजन आएगा, जो भी निर्णय आएगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन ये खुशखबर जो थी MAHARASHTRA राज्य के जो मिनिस्टर्स हैं, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर, उनकी तरफ से ली गई मीटिंग में आ चुका है। तो ये खूब खुशखबरी राहत भरी आप लोगों के लिए। आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपको देते रहूंगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। लेकिन एक रिक्वेस्ट कर दूं, आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लो, दोस्तों को शेयर भी कर दो। ये वीडियो जो है अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दो।